पिछले कुछ वक्त से हिंडनबर्ग की एक नई रिपोर्ट का जिक्र हो रहा है। शेयर मार्केट की दुनिया में इससे पहले भी हिंडनबर्ग की रिपोर्ट से उथल-पुथल मच चुकी है। ऐसे में ये भी जान लेते हैं कि इस कंपनी के मालिक आखिर कौन है और क्या है उनका और उनकी कंपनी का ऑब्जेक्टिव। क्या वो सिर्फ बड़ी कंपनियों को बर्बाद करना चाहते हैं या कुछ और इनका ऑब्जेक्टिव है? जानते हैं इस वीडियो में। मेरा नाम है Syed Sauban, आप देख रहे हैं switch. Nathan Anderson Hindenburg research के संस्थापक हैं, जो एक इन्वेस्टमेंट रिसर्च कंपनी है। अब सवाल यहां पर यह आता है कि hindenburg research में हिंडनबर्ग नाम कहां से आया? दरअसल इस कंपनी का नाम उस ऐतिहासिक दुर्घटना से साथ जोड़ा जाता है, उसके नाम पर रखा गया है, जिसमें कि 1937 में एक विशाल एयरशिप था जिसे हिंडनबर्ग कहा जाता था, आग लगने से वो तबाह हो गया था। बस इस नाम से ही इस कंपनी का जो मकसद है उसको समझा जा सकता है। तो शेयर बाजार में छिपे जो जोखिम होते हैं और जो धोखाधड़ी होती है उसको एक्सपोज करना इस कंपनी का सबसे बड़ा ऑब्जेक्टिव है। कहा जाता है कि हिंडनबर्ग में भी कैपेसिटी से ज़्यादा लोग सवार कर लिए गए थे और उनके साथ धोखा दिया गया था, उनको धोखा दिया गया था और इसी वजह से उनको अपनी जान वहां पर गंवानी पड़ी थी। जांच जब की गई तो उसके बाद पता चला कि एयरशिप के हाइड्रोजन गुब्बारे में आग लगने की वजह से ये घटना हुई थी और इससे पहले भी हाइड्रोजन गुब्बारों में आग लगने की वजह से हादसे होते रहे थे। इन्वेस्टिगेशन रिपोर्ट में ये पता चला था कि कंपनी ने नियमों का पालन किए बिना कैपेसिटी से ज़्यादा लोग उस एयरशिप में बिठा लिए थे और इसी घटना के नाम पर नेथन एंडरसन ने hindenburg research को 2017 में बनाया था। उनकी कंपनी मेनली शॉर्ट सेलिंग करती है, जिसका मतलब यह है कि वो कंपनियों में खामियां ढूंढते हैं और उनकी कमजोरियों पर रिपोर्ट जारी करते हैं। इसके बाद ये उम्मीद करते हैं कि बाजार में उन कंपनीज के शेयरों की जो कीमत है वो गिर जाएगी, जिससे hindenburg Research को फायदा मिलेगा। नेथन एंडरसन और उनकी टीम का काम कंपनियों की गहराई से जांच करना, उनकी इन्वेस्टिगेशन करना और उनकी कमजोरियों को एक्सपोज करना है। Hindenburg Research ने कई बड़ी कंपनियों के खिलाफ रिपोर्ट्स जारी की हैं, जिनसे इन कंपनियों की जो शेयर बाजार में भारी गिरावट आई। उनका सबसे चर्चित जो खुलासा था, जिनको एक्सपोज किया था, वो थी एक इलेक्ट्रिक व्हीकल कंपनी के बारे में, जिसने पूरी दुनिया में तहलका मचा दिया था। एंडरसन और उनकी टीम ने इस कंपनी की फाइनेंशियल इरेगुलरिटीज और धोखाधड़ी को एक्सपोज कर दिया था पूरी तरह से, जिससे इस कंपनी के शेयर की कीमत में जबरदस्त गिरावट आई थी। हिंडनबर्ग की रिपोर्ट के बाद W I N S finance, Nikola, S C works, Lordstown Motors, Clover Health, H F Foods, Pharmacelio के सेहत पर काफी असर पड़ा था। जिन तिरसठ कंपनियों के खिलाफ अब तक हिंडनबर्ग ने रिपोर्ट जारी की है, उनमें से तीन तो दिवालिया हो चुकी हैं। इन तीनों कंपनियों के नाम Ebix Inc, electric vehicle, maker Lordstown Motors और सोरेंटो फार्मास्यूटिकल्स हैं। अब सवाल ये कि नेथन एंडरसन का ये काम कितना अलग और इम्पोर्टेंट क्यों है, ये भी यहाँ पर समझना ज़रूरी है कि hindenburg research का उद्देश्य किसी कंपनी को बर्बाद करना नहीं है, बल्कि ये है कि उन कंपनियों को बेनकाब करती हैं जो बाजार में गलत तरीके से पैसा कमा रही हैं, ऐसा इस कंपनी का दावा है। ये कंपनी ये भी दावा करती है कि इस काम से न सिर्फ निवेशकों को धोखाधड़ी से बचाया जा सकता है, साथ ही साथ पूरे फाइनेंशियल सिस्टम की सुरक्षा भी की जा सकती है। तो ये थी कहानी नेथन एंडरसन और उनके hindenburg research की। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो इसे ज़रूर लाइक करें, शेयर करें और हमारे ऐसे ही वीडियोस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और देखते रहें स्विच।